प्रिग्नेंसी में स्ट्रेच मार्क एक बहुत बड़ा कोशन मार्क है कि इसे कैसे कम किया जाए आज का एक ऐसा टिप में बताऊंगी जो कि मेरा खुद ट्राइड एंट टेस्टेड है और इसके इतने इफेक्टिव रिजल्ट आए हैं जिसकी कलपना भी आप नहीं कर सकते ह हैं बहुत सारे लोगों को यह पता होगा कि मेरी ट्विन प्रिगनेंसी हु場ती हैशा होती है जो पहले बच्चों का वजन बहुत ही कम था लेकिन फिर भी आपके अंदर stretch mark बिल्कुल ना के बराबर है तो मैंने ऐसी कौन से tip को follow किया है उसको जाने के लिए ये वीडियो शुरू से लेकि लाज तक जरूर देखेगा नमस्कार दोस्तों मेरे नाम हर्शिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको stretch mark दूर करने के ऐसे basic अरसान से नुसकी बताऊंगी जिसको अगर आपने pregnancy के दौरान जब से अगर आप pregnant होते हैं first trimester तो आपको यूही निकल जाने दिजे लेकिन second trimester से लेकि आपको last time तक जब तक आपकी delivery नहीं हो जाती है तब तक daily basis पे आपको ये काम ज़रूर करना है बिल्कुल skip किये बगर और आप देखेगा कि आपको stretch mark बहुत ही कम बहुत ही कम है एकदम से 100% तो नहीं बोलूँगी लेकिन 99.9999% तक आपका ये कम हो जाएगा आपको करना क्या है? सबसे important चीज जब भी अगर आप नहाने जाते हैं नहाने के बाद आप अपने bathroom में simple सा एक funda यूज कर लिजे कि जब आपका body गीला ही रहता है यानि कि especially आपका जो पेट का हिस्सा होता है आपको बस नारियल तेल रखना है नारियल तेल को अच्छी तरह से हाथ में फैलाईए और अपने पेट पे हलके हलके से मसाज देना शुरू कर देजे और ये सिर्फ आपको नहाने के तुरंत बाद ही करना है ऐसा मत करीगा कि नहा के आप आप आगा है आपने कपड़े वगरा पहन लिए पूजा पाट कर लिया खाना वगरा खा लिया उसके बाद आप तेल लगाने जा रहे हैं ऐसा मत करीगा नहाने के इमिडेटली भाद क्योंकि जब नहा के आप अपने बड़ी को पोस्ते हैं तो कुछ पानी की बूंदे आपके बड़ी पे रहती हैं जिसके वज़े से वो थोड़ा सा अंदर की तरह एब्जॉर्फ हो सकते हैं तो वो जो तेल को अंदर की तरह एब्जॉर्फ कराने के लिए आपको गीले गीले ही आपको अच्छे से नारियल तेल का इस्तमाल करना है मैं आपको नारियल तेल इसलिए रेकमेंड कर रही हूँ क्योंकि नारियल तेल हर घर में अवलेबल होता है जो की सबसे जादा इसलिए अवलेबल होता है वो होता है नारियल का तेल अगर आप नारियल के तेल के साथ कमफर्टेबल है आपकी स्किन भी थोड़ी सी न जलेगी न कुछ होगा वह सरे लोगों का ये मानना होगा कि सरसो तेल भी लगा सकते हैं क्या तो मैं आपको बोलूगी कि सरसो तेल में आपको थोड़ी सी इचिनेस लग सकती है थोड़ा सा जलन हो सकता है लेकिन नाजगल तेल परफेक्ट होता है इस काम के लिए तो आपको बस हाथ में फैलाना है और जब अगर आपकी बोड़ी गिली है उस टाइम पे ही आपको अच्छी तरह से मसाज कर लेना है ये डेली बेसिस पे करिए अगर आप दो बार ना हाते हैं या फिर अगर आप रात में भी करना चाहते हैं ये आपके लिए 110% आपके स्ट्रेच मारक को रिमूफ करने के लिए क्kaफ़ी जादा हेल्फ़ुl होगा अगर आपकी प्रेग्नेंसी हो जाती है, इसी वीडियो पे आप कमेंट करिएगा कि आपको ये स्ट्रेच मारक कितने कम आये है बिल्कुल मैंने जो आपको 99.9% वाली जो बात बोली है यह एक दम से सच है इसको जरूर फॉलो करीगा अगर यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करेगा शेर करेगा अपने दोस्तों के साथ और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिए और अगर फेस्बूक पेश भी लाइक नहीं किया है तो जरूर फेस्बूक पेश को भी लाइक कर दिजिए थैंक्यों सुमच फर रॉचिंग ट्रिंस्वाइवल्ल के एर